इजराइल और फिलिस्तीन का संघर्ष एक ऐसा मुद्दा है जो कई दशकों से चला आ रहा है। ये सिर्फ एक जमीन का विवाद नहीं है, बल्कि इसमें मानवाधिकार, न्याय और इंसानियत के गंभीर सवाल जुड़े हुए हैं। इस संघर्ष के केंद्र में फिलिस्तीन, जो अपनी जमीन, पहचान और अस्तित्व के लिए लड़ रही है। इस वीडियो में हम फिलिस्तीन की स्थिति, संघर्ष और उनके पक्ष को विस्तार से समझने की कोशिश करेंगे। नमस्कार, मैं हूं आपके साथ अग्रिमा जादौन और आप देख रहे हैं Millat Times. फिलिस्तीन की कहानी सदियों पुरानी है। ओटोमन साम्राज्य के पतन के बाद फिलिस्तीन ब्रिटिश शासन के अधीन आ गया था। उन्नीस सौ सैंतालीस में संयुक्त राष्ट्र ने फिलिस्तीन को दो हिस्सों में बांटने का प्रस्ताव रखा, एक यहूदी राज्य और दूसरा अरब राज्य। हालांकि फिलिस्तीन और अरब देशों ने इस विभाजन को अस्वीकार कर दिया क्योंकि उन्हें ये अनुचित लगा। उन्नीस सौ अड़तालीस में इजराइल की स्थापना हुई और उसी के साथ लाखों फिलिस्तीनी अपने घरों से बेदखल किए गए। इस समय को नकबा के नाम से जाना जाता है, जिसका अर्थ है विनाश। इस दौरान लाखों फिलिस्तीनी शरणार्थी बन गए और आज तक वे अपने घर वापस लौटने का सपना ही देख रहे हैं। इजराइल की विस्तारवादी नीति और फिलिस्तीनियों पर अत्याचार। इजराइल की नीति हमेशा से फिलिस्तीनी जमीन पर कब्जा करने की रही है। पश्चिमी तट और पूर्वी यरूशलेम में इजराइल ने अवैध बस्तियों का निर्माण किया, जो अंतर्राष्ट्रीय कानूनों का उल्लंघन है। इजराइल की इन नीतियों के कारण फिलिस्तीनियों की जमीन लगातार घटती जा रही है और उनकी आजादी पर हमला हो रहा है। गाजा पट्टी, जहां लाखों फिलिस्तीनी रहते हैं और इजराइल ने लगभग एक खुली जेल बना दी है, वहां के लोगों को बुनियादी जरूरतों जैसे कि बिजली, पानी और दवाओं की भारी कमी का सामना करना पड़ता है। इजराइल के हमलों में अक्सर मासूम लोग मारे जाते हैं और गाजा के हालात दिन ब दिन बदतर होते जा रहे हैं। फिलिस्तीनी प्रतिरोध और संघर्ष क्या है वो भी हम आपको बता देते हैं। तो देखिए, फिलिस्तीनियों ने अपने हक और जमीन के लिए कई तरीकों से प्रतिरोध किया है। उन्नीस सौ अस्सी और दो हज़ार के दशकों में फिलिस्तीनियों ने इंतिफादा उभार किया, जो इजरायली कब्जे के खिलाफ एक जन आंदोलन था। इस संघर्ष में फिलिस्तीनी युवाओं ने बड़ी संख्या में हिस्सा लिया और अपनी आजादी की मांग को पुरजोर तरीके से उठाया। इसके अलावा हमास और अन्य फिलिस्तीनी संगठनों ने इजरायली कब्जे के खिलाफ संघर्ष किया। हालांकि पश्चिमी देशों द्वारा हमास को आतंकवादी संगठन माना जाता है। फिलिस्तीनियों के लिए ये उनके अधिकारों के लिए लड़ने वाला एक संगठन है। अंतर्राष्ट्रीय समर्थन और दोहरे मापदंड क्या है वो भी हम आपको बताते हैं। फिलिस्तीन के पक्ष में दुनिया भर से समर्थन मिलता आ रहा है, लेकिन बड़ी ताकतों का रुख अक्सर इजराइल के पक्ष में झुका हुआ है। अमेरिका और पश्चिमी देशों का इजराइल और सैन्य और राजनीतिक समर्थन मिलता रहा है, जिससे इजराइल को अपनी नीतियों पर अमल करने की आजादी मिलती रही है। वहीं संयुक्त राष्ट्र ने कई बार इजराइल के खिलाफ प्रस्ताव पास किए हैं, लेकिन इन प्रस्तावों का कोई ठोस असर नहीं पड़ा है। फिलिस्तीनियों के मानवाधिकारों का हनन हो रहा है और अंतर्राष्ट्रीय समुदाय इसे रोकने के लिए कोई ठोस कदम उठाने में असफल रहा है। मुस्लिम देशों ने हमेशा से फिलिस्तीन के समर्थन में आवाज उठाई है। पहले अरब देश फिलिस्तीन के पक्ष में खड़े थे, लेकिन हाल के वर्षों में कुछ देशों ने इजराइल के साथ कूटनीतिक संबंध बना लिए हैं, जिससे फिलिस्तीनियों में निराशा फैली हुई है। हालांकि तुर्की और ईरान जैसे देश अब भी फिलिस्तीन के समर्थन में खड़े हैं। मुस्लिम देशों की एकजुटता फिलिस्तीन के संघर्ष में महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकती है, लेकिन अभी इस मुद्दे पर वैश्विक स्तर पर कोई ठोस एकता नजर नहीं आ रही है। फिलिस्तीनियों के मानवाधिकारों का हनन वैश्विक चिंता का विषय होना चाहिए। यरूशलेम में स्थिति मस्जिद अल अक्सा, जो इस्लाम का तीसरा सबसे पवित्र स्थल है, बार बार इजरायली हमलों का शिकार होता है। इजराइल की नीतियां फिलिस्तीनियों की धार्मिक स्वतंत्रता पर भी चोट कर रही हैं। लाखों फिलिस्तीनी आज भी शरणार्थी शिविरों में रह रहे हैं और अपने घर लौटने का इंतजार बेसब्री से कर रहे हैं। ये स्थिति मानवीय अधिकारों का गंभीर उल्लंघन है जिसे दुनिया नजरअंदाज कर रही है। तो देखा जाए तो फिलिस्तीनियों का संघर्ष तब तक जारी रहेगा जब तक उन्हें न्याय और आजादी नहीं मिल जाती। दो राष्ट्र समाधान इस संघर्ष का एक स्वाभाविक हल हो सकता है जिसमें इजराइल और फिलिस्तीन के लिए अलग अलग राज्य हों, लेकिन इजराइल की नीतियों के कारण इस समाधान को अमल में लाना मुश्किल हो गया है। फिलिस्तीन के लिए न्याय और शांति की उम्मीद तभी मजबूत होगी जब अंतर्राष्ट्रीय समुदाय और मुस्लिम देश एकजुट होकर इस मसले पर कदम उठाएं। इजराइल और फिलिस्तीन का संघर्ष सिर्फ जमीन का नहीं बल्कि इंसानियत, मानवाधिकार और न्याय का संघर्ष भी है। फिलिस्तीनियों के अधिकारों की रक्षा करना और उनके साथ खड़ा होना सिर्फ एक राजनीतिक बयान नहीं है, बल्कि यह इंसानियत की पुकार है। दुनिया को फिलिस्तीन के हक में खड़ा होना होगा ताकि संघर्ष का न्यायपूर्ण समाधान निकल सके। इस सब पर आपका क्या कहना है हमें कमेंट करके जरूर बताएं। साथ ही बने रहें Millat Times के साथ और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।
Millat Times को जारी रखने और मजबूत बनाने के लिए हमारी आर्थिक सहायता कीजिए। ये एक आज़ाद मीडिया हाउस और कमज़ोरों की आवाज़ है। आप हमें देखें, सुनें, पढ़ें और हर महीने ज़्यादा नहीं, सिर्फ सौ रुपए से मदद करें। डिटेल्स डिस्क्रिप्शन में मौजूद हैं।